हेलो दोस्तों, मेरा नाम है अंकित और मैं आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल पर हार्दिक स्वागत करता हूं। तो आज हम लोग पढ़ने वाले हैं Political Science हमारे शेड्यूल के अकॉर्डिंग। और आपको पता है कि Political Science में हमारा बुक वन चल रहा है जिसका नाम है समकालीन विश्व राजनीति। इस चैप्टर, इस बुक से हम लोग सात चैप्टर खत्म कर चुके हैं और सिर्फ चैप्टर ही नहीं, हम लोगों ने पढ़ा है, चैप्टर पढ़ा है, उसके बाद हम लोगों ने ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आंसर पढ़ा है और उसके बाद हम लोगों ने सब्जेक्टिव क्वेश्चन आंसर पढ़ा है, यानी कि वस्तुनिष्ठ प्रश्नोत्तर और दीर्घोत्तरीय लघुत्तरीय प्रश्नोत्तर, सब कुछ सीक्वेंस में, में एकदम व्यवस्थित तरीके से हम लोग कर रहे हैं। और मैंने आपको पहले भी बताया है कि इस तरह का व्यवस्थित तरीके से क्लास आपको यूट्यूब पे फ्री में कोई नहीं प्रोवाइड करवाएगा, इसीलिए आप लोग इस सेशन का बहुत लाभ लीजिए, जितना ज़्यादा लाभ ले सकें लीजिए और दूसरे बच्चों को भी बताइए कि यहाँ पे क्लास कंटिन्यू चली आ रही है। 2024 के बोर्ड एग्जाम के लिए सेशन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। 25 से ज़्यादा जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आंसर जितने इंपॉर्टेंट बन सकते थे वो सभी मैं आपको आज करवाने वाला हूं, इसीलिए आप लोग तो देखिए ही देखिए, साथ ही दूसरों को भी रिकमेंड कीजिए कि यहाँ पे क्लास चल रही है और बिल्कुल सिस्टमेटिक तरीके से कंटिन्यू क्लास चल रही है बिना गैप के। तो I hope आपको समझ में आ गया होगा। और सभी स्टूडेंट के लिए है जो हिंदी माध्यम के, यहाँ पे लिखा, लिखा भी गया है 2024 के बोर्ड के लिए, दो हज़ार मतलब उत्तर प्रदेश, बिहार, झारखंड, पश्चिम बंगाल कहीं के भी हो, बस कंडीशन इतनी है कि हिंदी मीडियम होना चाहिए। शेड्यूल की बात करें एक बार तो एक दिन ज्योग्राफी, एक दिन पॉलिटी अल्टरनेट करके चलती है, एक दिन बाद एक दिन चलती है। ज्योग्राफी जो है मंडे, वेडनेसडे और फ्राइडे, और हमारी पॉलिटी ट्यूसडे, थर्सडे और सैटरडे। तो आज ट्यूसडे है और आज पॉलिटी की क्लास हो रही है, आज पॉलिटी की क्लास होगी। तो I hope आपको समझ में आ गया होगा। और जो टाइमिंग है इसकी, की जो टाइमिंग है ये आठ पी एम शाम में, यानी कि आठ पी एम इवनिंग में होने वाली है। अब अपने क्वेश्चन आंसर के सेशन पे आ जाते हैं। जो टॉप 25 क्वेश्चन आंसर हैं यह हम आज इस चैप्टर में करने वाले हैं। और जो मैं आपको क्वेश्चन आंसर करवाता हूं, यकीन मानिए अगर आप नोट्स बना रहे हैं प्रॉपर या आपके पास नोट्स है उस लेवल का, तो आप यकीन मानिए आपको कोई भी 90 95 नंबर से 95 नंबर के आसपास लाने से कोई नहीं रोक सकता। अगर आप थोड़ा सा ध्यान देते हैं, थोड़ा सा पढ़ाई करते हैं, थोड़ा सा रिवीजन करते हैं, तो आपको 95 नंबर इजीली आ जाएगा। और जैसा कि मैंने प्रॉमिस किया है कि अक्टूबर में आपको ख़त्म कर दूंगा सिलेबस, और अक्टूबर के बाद तीन महीने बचते हैं हमारा, अक्टूबर के बाद नवंबर, दिसंबर और जनवरी, इस तीन महीने में हम लोग बहुत ज़्यादा रिवीजन करने वाले हैं, जिससे आपका जो 95 का टारगेट है ये कम नहीं होना चाहिए, ठीक है, इससे कम नहीं। तो चलिए क्वेश्चन आंसर पे सेशन पे आ जाते हैं हम लोग। पहला हमारा क्वेश्चन है, पर्यावरण से जुड़े मुद्दे को कब राजनीतिक समस्या के तौर पर देखा जाने लग गया था? कब दुनिया के देशों में यह राजनीतिक समस्या के तौर पर देखा जाने लग गया, यानी कि दुनिया के राजनेता भी, दुनिया के अन्य अन्य देशों के राजनेता भी, पॉलिटिशियंस ये मानने लगे कि पर्यावरण एक गंभीर समस्या है। तो हमारा आंसर हो जाएगा 1970 के एरा में, नाइनटीन उन्नीस सौ सत्तर के दशक में, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र संघ का विकास और पर्यावरण के मुद्दे पर एक सम्मेलन हुआ था, यह कहाँ हुआ था? संयुक्त राष्ट्र संघ का अगर ये आप चैप्टर पढ़े होंगे तो आपको पूरी तरीके से पता होगा कि सब क्वेश्चन का आंसर क्या होने वाला है। अगर आप लोग नहीं पढ़े हैं इसका सीधा सा अर्थ है कि आपका कंसेप्ट जो है ये क्लियर नहीं है। अगर आपका कंसेप्ट क्लियर नहीं है तो सिर्फ आप रटेंगे, लेकिन यकीन मानिए अगर आपका कंसेप्ट क्लियर नहीं भी है तो भी आप अच्छा स्कोर कर सकते हैं, लेकिन मैं इसकी गारंटी नहीं ले सकता कि 95 नंबर के आसपास आप ले आइएगा। ये मामूली बात नहीं, ये थोड़ा सा ही मेहनत करने के बाद आपको आ जाएगा, ठीक है। तो थोड़ा सा मेहनत करिए, चैप्टर में पढ़ाता हूँ तो चैप्टर पढ़िए, उसके बाद ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आंसर का सेशन और सब्जेक्टिव क्वेश्चन आंसर का जो सेशन होता है, यानी कि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आंसर वस्तुनिष्ठ प्रश्न उत्तर और सब्जेक्टिव क्वेश्चन आंसर दीर्घ उत्तरीय और लघु उत्तरीय प्रश्न उत्तर जो है, ये सेशन अटेंड कीजिए और इन दोनों का नोट्स आपके पास बना होना चाहिए। होगा क्या इससे फायदा क्या होगा आपको, एग्जाम के समय में आप अलग-अलग गेस पेपर खरीदते हैं, आप अलग-अलग मॉडल पेपर खरीदते हैं, आप अलग-अलग क्वेश्चन बैंक खरीदते हैं, इस सब से आपको राहत मिल जाएगा और एक जगह आपके हैंडराइटिंग में, आपके नोटबुक में, आपके सामने होगा, यानी कि समझिए कितना ज़्यादा पढ़ने में आपको सम, अ, मतलब सहूलियत होगी। इसलिए मैं बार-बार कहता हूँ कि नोट्स जरूर बनाइए। हम अपने क्वेश्चन पे आ जाते हैं कि पर्यावरण के, पर्यावरण और विकास के मुद्दे पर, विकास और पर्यावरण के मुद्दे पर एक सम्मेलन हुआ था संयुक्त राष्ट्र संघ के द्वारा। किसके द्वारा? संयुक्त राष्ट्र संघ के द्वारा। ये कहाँ पे हुआ था? तो यह हुआ था, यह हुआ था रियो डी जेनेरियो, जिसको पृथ्वी सम्मेलन के भी नाम से जानते हैं। कहाँ हुआ था? रियो डी जेनेरियो में। इसको किस नाम से जाना जाता है? अगर मैं अन्य नाम बताऊं इसका, अन्य नाम, अन्य नाम जो हो जाएगा यह हो जाएगा रियो सम्मेलन। रियो, रियो जगह, रियो डी जेनेरियो ब्राजील की राजधानी है और उसी के नाम पर इसका सम, इस सम्मेलन का नाम पड़ा रियो सम्मेलन, या फिर इसको कहते हैं पृथ्वी सम्मेलन, या फिर इसको कहते हैं पृथ्वी सम्मेलन। तो ऑप्शन नंबर सी जो हो जाएगा हमारा बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। एडिशनल इंफॉर्मेशन ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा रियो सम्मेलन को और किस नाम से जाना जाता है। अभी जस्ट डिस्कस हो चुका है, रियो सम्मेलन को और पृथ्वी सम्मेलन के नाम से जानते हैं। किस सम्मेलन के नाम से जानते हैं? पृथ्वी सम्मेलन के नाम से जानते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पर्यावरण के मुद्दे पर पृथ्वी सम्मेलन जो है यह कब हुआ था, यह रियो सम्मेलन कब हुआ था? तो यह हुआ था 1992, उन्नीस सौ बिरानवे में। ऑप्शन ए हो जाएगा। कहाँ हुआ था? तो रियो डी जेनेरियो ब्राजील में हुआ था। किसके द्वारा किया गया था? अगर देश का नाम पूछ ले कहाँ हुआ था, तो देश का नाम ब्राजील।
ब्राजील में। किसके द्वारा सम्मेलन किसके द्वारा करवाया गया था? तो यूनाइटेड नेशन, संयुक्त राष्ट्र संघ के द्वारा, संयुक्त राष्ट्र संघ के द्वारा, ठीक है, संयुक्त राष्ट्र संघ के द्वारा करवाया गया था। ध्यान रखिएगा एडिशनल इंफॉर्मेशन। निम्न में से कौन साझी संपदा नहीं है? मैंने आपको बताया है साझी संपदा कौन कौन सी होती है। यहाँ पे तीन ऐसी है जो साझी संपदा है, लेकिन उनमें से एक जो है यह साझी संपदा नहीं है, ये आपको बताना है। हमारा ऑप्शन है पृथ्वी का वायुमंडल, समुद्री सतह, बाहरी अंतरिक्ष या फिर जंगल। और यहाँ पूछ रहा है नहीं, मैंने आपको बार बार कहा है जो नहीं वाले शब्द होते हैं, जो केवल वाले शब्द होते हैं, इस सब पे आपको ध्यान रखना है। यहाँ हमारा ऑप्शन हो जाएगा जंगल। जंगल साझी संपदा नहीं है, तो तीन साझी संपदा है यहाँ पे, पृथ्वी का वायुमंडल, समुद्री सतह, बाहरी अंतरिक्ष। इसके अलावा एक और साझी संपदा के बारे में हम लोग चैप्टर के अंदर डिस्कशन किए थे, वह है अंटार्कटिका। वह क्या है? अंटार्कटिका। पृथ्वी का दक्षिणी ध्रुव के आसपास का जो एरिया है, जो बर्फीला एरिया है, उसको अंटार्कटिका कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वैज्ञानिकों को अंटार्कटिका के ऊपर ओजोन परत में छेद का पता कब चला? और छेद से मैंने क्या बताया है, मान लीजिए ये पृथ्वी है, ठीक है, और मान लीजिए ऊपर वायुमंडल है, ये जो लेयर है यहाँ पे, ये जो लेयर है यहाँ पे, ये ओजोन का लेयर है। सपोज करते हैं ओजोन का लेयर है। एक एग्जाम्पल के माध्यम से समझते हैं, एक एग्जाम्पल के माध्यम से समझते हैं। ये मान लीजिए ओजोन का लेयर है, ये क्या है? अर्थ है, ठीक है, ये इसका वायुमंडल हो गया और ये हो गया ओजोन। कौन हो गया ओजोन? ये जो मोटाई है इसकी, ये हो गया ओजोन। तो ओजोन परत में क्या हो गया, धीरे धीरे इसकी जो मोटाई है, ये जो मोटाई है, ये धीरे धीरे कम होती जा रही है। कहाँ पे? अंटार्कटिका के ऊपर। पृथ्वी का ये नॉर्थ पोल है और ये ये नॉर्थ पोल है, माफ कीजिएगा नॉर्थ पोल है और ये साउथ पोल है। तो साउथ पोल के ऊपर जो ओजोन परत की मोटाई है, इसमें धीरे धीरे कमी आ रही है। धीरे धीरे क्या हो रहा है? कमी आ रही है। यही वैज्ञानिकों के लिए और दुनिया भर के पर्यावरणविद के लिए चिंता का विषय बना हुआ है, सरकार के लिए भी चिंता का विषय बना हुआ। और इसका जो पता चला था यह 1980 के दशक में पता चला था। तो ऑप्शन नंबर बी जो हो जाएगा हमारा राइट आंसर हो जाएगा। 1980 के दशक के शुरुआत में ही पता चल गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वैश्विक ताप वृद्धि यानी कि ग्लोबल वार्मिंग से संबंधित न्यायाचार या प्रोटोकॉल कौन से हैं? तो वैश्विक ताप वृद्धि से जो प्रोटोकॉल है यह जो है हमारा क्योटो प्रोटोकॉल है। क्या है? क्योटो प्रोटोकॉल। कहाँ पे कब सिग्नेचर हुआ था? उन्नीस सौ संतानवे में सिग्नेचर हुआ था क्योटो प्रोटोकॉल पे। ये क्या हुआ था? हस्ताक्षर।
हस्ताक्षर हुआ था। और किस मुद्दे पर है? तो पर्यावरण, जो वैश्विक ताप वृद्धि है, पर्यावरण को जिससे नुकसान पहुंच रहा है, इसके ऊपर है। अगर वैश्विक का ताप बढ़ जाएगा तो मैंने बताया है जो ग्लेशियर है, जो हिम है, ये पिघल जाएगा और पिघल करके कहाँ जाएगा? समुद्र में जाएगा, जिससे समुद्र का लेवल है वो धीरे धीरे बढ़ेगा और समुद्र के किनारे जो भी शहर हैं, जो भी देश हैं, उसके डूबने की संभावना काफी ज्यादा बढ़ जाएगी। इसलिए यह जो है इस पर ध्यान देना बहुत ही ज्यादा जरूरी हो जाता है और जिसके लिए कई सारे प्रोटोकॉल हुए, कई सारी संधियां हुई हैं, जिसमें से एक है क्योटो प्रोटोकॉल उन्नीस सौ संतानवे में इस पे हस्ताक्षर हुआ। क्योटो कहाँ है? क्योटो जो है यह क्योटो शहर है, जापान का एक शहर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्योटो प्रोटोकॉल को कब अपनाया गया था? तो उन्नीस सौ संतानवे में, अभी जस्ट जो है डिस्कस हो चुका है उन्नीस सौ संतानवे में। भारत ने कब अनुमोदित किया? भारत ने कब अनुमोदित किया? अनुमोदित करने का अर्थ है कि भारत ने अपना समर्थन कब दिया और समर्थन कैसे दिया जाएगा अंतर्राष्ट्रीय प्रोटोकॉल को, अंतर्राष्ट्रीय संधि को, तो सिग्नेचर करके, यानी कि भारत ने इनडायरेक्टली रूप से कहे, डायरेक्टली रूप से तो भारत ने सिग्नेचर कब किया है? दो हज़ार दो में किया है, ठीक है, दो हज़ार दो में। या ऐसे भी दे दे, भारत ने क्योटो प्रोटोकॉल को कब अपनाया? दो हज़ार दो में। भारत ने क्योटो प्रोटोकॉल पे हस्ताक्षर कब किया? दो हज़ार दो में। भारत ने क्योटो प्रोटोकॉल का को अनुमोदित कब किया? दो हज़ार दो में। कैसे भी पूछ सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्योटो प्रोटोकॉल का संबंध किस चीज से है? वैश्विक ताप वृद्धि, पर्यावरण, बाहरी अंतरिक्ष या समुद्री सतह से? ये दोनों जो ऑप्शन है यह क्या है? यह साझी संपदा, विश्व की साझी संपदा के अंतर्गत आएंगे, विश्व की साझी संपदा के अंतर्गत ये दोनों आएंगे, बाहरी अंतरिक्ष और समुद्री सतह। इसके अलावा क्या है? ओजोन मंडल है, मतलब माफ कीजिएगा वायुमंडल है, उसके बाद अंटार्कटिका है, ये सब विश्व की साझी संपदा है। लेकिन यहाँ पूछा जा रहा है क्योटो प्रोटोकॉल का संबंध, अभी जस्ट एक या दो क्वेश्चन पहले हम लोग देख चुके हैं। हमारा आंसर जो हो जाएगा वैश्विक ताप वृद्धि से, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत ने क्योटो प्रोटोकॉल पर कब हस्ताक्षर किया? जस्ट आ गया ना, अभी जस्ट डिस्कस किए थे, जस्ट आ गया क्वेश्चन। भारत ने क्योटो क्योटो प्रोटोकॉल पे दो हज़ार दो में सिग्नेचर किया था, ठीक है, कब किया था? दो हज़ार दो में किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत ने कब पेरिस जलवायु समझौते को अनुमोदित किया, यानी कि उस पर अपनी सहमति दे दी, यानी कि उस पर हस्ताक्षर कर दिया। भारत ने पेरिस जलवायु समझौता जो हुआ था, यह जो हुआ था।
कब हुआ यह भी ध्यान रखिएगा। पेरिस जलवायु समझौता जो हुआ था यह दो हज़ार, 2015 में हुआ था। पेरिस फ्रांस की राजधानी है। दुनिया में अलग-अलग समय पर अलग-अलग शहरों में परिवार, दुनिया के पर्यावरण को बचाने के लिए, विश्व के पर्यावरण को बचाने के लिए, जो ग्लोबल ताप वृद्धि है उसको कम करने के लिए अलग-अलग समय में कई सम्मेलन हो चुके हैं। उसमें से एक पेरिस जलवायु सम्मेलन, सम्मेलन था जिसको 2015 में यह समझौता हुआ था पेरिस में, फ्रांस की राजधानी पेरिस में। लेकिन भारत ने इसको अनुमोदित किया एक साल बाद 2016 को। 2016 को भारत ने अनुमोदित किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत ने कब तक अपने देश में उपयोग होने वाले पेट्रोल में 20% एथेनॉल मिश्रित करने का लक्ष्य रखा है? ध्यान रखिएगा, एथेनॉल के जगह कभी अगर इस तरह का ऑप्शन बनाएगा कि पूछ लेगा कि भारत ने 2025 तक अपने पेट्रोल में निम्न में से क्या मिश्रित करने का लक्ष्य रखा है, एथेनॉल, मिथेनॉल या इसी प्रकार का और क्वेश्चन दे दे या और ऑप्शन दे दे, तो आपको ध्यान रखना है ये मिथेनॉल नहीं बल्कि एथेनॉल, एथेनॉल है। क्या ऑप्शन हो जाएगा 2025, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा 2025। और ये भी मैंने करवाया, ठीक है। सबसे मजे की बात है अभी तक जो भी क्वेश्चन हो रहे हैं सब मैंने करवाया, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व का पहला बांध विरोधी आंदोलन कहाँ हुआ, कब हुआ? पहला बांध विरोधी आंदोलन था फ्रैंकलिन नदी के ऊपर बांध बनाए जाने को लेकर बहुत ज्यादा प्रदर्शन हुए थे। और ये कहाँ हुए थे? ऑस्ट्रेलिया में हुआ था। और कब हुआ था? 1980 के दशक में। कब हुआ था? 1980 के दशक में। ओजोन परत के ऊपर छेद का पता कब चला? 1980 के दशक में। जो राजनीतिक मसले पर, जो पर्यावरण से संबंधित जो है, पर्यावरण राजनीतिक समस्या कब बना या पर्यावरण को राजनीतिक समस्या के तौर पर कब देखा जाने लग गया? 1970 के दशक में। तो ऐसे करके अगर आप याद रखते हैं तो आपको लंबे समय तक याद रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, विश्व का पहला बांध विरोधी आंदोलन कहाँ हुआ था? अभी जस्ट मैं नाम ले चुका हूं उसका, चीन, न्यूजीलैंड, भारत या ऑस्ट्रेलिया। तो क्या हो जाएगा? ऑस्ट्रेलिया। क्या हो जाएगा? ऑस्ट्रेलिया हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, नर्मदा बचाओ आंदोलन किस तरह का आंदोलन है? नर्मदा बचाओ आंदोलन जो है ये जब आप एक बुक और हमारी बची हुई है जिसका नाम है स्वतंत्र भारत में राजनीति, जब आप उसमें पढ़ेंगे तो जो जन आंदोलन है उसमें मैं आपको बताऊंगा नर्मदा बचाओ आंदोलन के बारे में। लेकिन यहाँ पे भी जिक्र हुआ था नर्मदा बचाओ आंदोलन का, तो यह जो है एक बांध विरोधी आंदोलन है। कौन सा आंदोलन है? बांध विरोधी आंदोलन है। तो ऑप्शन नंबर सी जो हो जाएगा हमारा बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। और आप लोग कमेंट भी करते रहिए कि कौन सा आंसर होगा, ताकि आप लोगों को भी तो पता चले कि कितना आप लोग देख रहे हैं, पढ़ रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दुनिया का सबसे बड़ा तेल उत्पादक देश कौन सा? दुनिया का सबसे बड़ा तेल उत्पादक देश, ध्यान रखिएगा, यह जो है सीरिया, इराक, कुवैत या सऊदी अरब। तो ये क्या हो जाएगा? सऊदी अरब। और इसके बारे में भी डिस्कस हो चुका है। ऐसा कहा जाता है एक अनुमान के मुताबिक।
कि दुनिया में जितना भी तेल भंडार है उसका 25% तेल भंडार सिर्फ और सिर्फ सऊदी अरब में ही है। वहीं बात करें इराक की तो दुनिया में दूसरा सबसे ज्यादा तेल जो है यह इराक के पास है, यह सेकेंड हाईएस्ट हो जाएगा। क्या हो जाएगा? Second highest. और पहले कौन है? पहले हो जाएगा सऊदी अरब। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को बहुत अच्छे से समझ में आ रही होगी और आप लोग सेशन को एंजॉय भी कर रहे होंगे, खास करके वो बच्चे जो पढ़ चुके हैं, जिनको थ्योरी क्लियर है, चाहे आप मुझसे पढ़ रहे हो, चाहे आप कहीं और पढ़ रहे हो, चाहे आप खुद से पढ़ रहे हो, अगर आपकी थ्योरी क्लियर है तो आपको क्वेश्चन आंसर ऑब्जेक्टिव बनाने में बहुत ज्यादा मजा आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। दुनिया का सबसे बड़ा तेल, दुनिया का दूसरा सबसे ज्यादा तेल उत्पादन कहाँ होता है? तो सेकेंड हाईएस्ट अभी जस्ट डिस्कस हो चुका है, कहाँ पे होता है? इराक में होता है। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा इराक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जॉर्डन नदी और यारमुक नदी के पानी का जो बहाव है उस पानी के बहाव क्षेत्र को लेकर किन देशों के बीच में जो है संघर्ष हो चुका है और कब हुआ है? 1950 के दशक में और 1960 के दशक में। तो वह है इजराइल, सीरिया और जॉर्डन, इन तीनों देशों के बीच झड़प हो रहा है, हो चुका है, इसलिए हमारा ऑप्शन जो होगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा राइट आंसर। क्या हो जाएगा? उपरोक्त तीनों। और यहाँ पे VVI MCQs लिखा हुआ है इसलिए स्किप नहीं करना, अगर नोट्स बना रहे हैं तो नोट्स प्रॉपर बनाइएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, World Council of Indigenous People, World Council of Indigenous People का गठन कब हुआ? जो इंडिजीनस पीपल है, जो हाशिए पे रखी मूलवासी जनता है, जो आदिवासी जनता है, उनकी आवाज को उठाने के लिए, उनकी हक की लड़ाई को लड़ने के लिए एक काउंसिल का गठन हुआ था जिसको World Council of Indigenous People कहा जाता है और यूनाइटेड नेशन ने इसको परामर्शदायी संस्था का दर्जा दिया है। यानी कि अगर आदिवासी से रिलेटेड वैसी जनता जो हाशिए पे रखी गई है, जो समाज से दरकिनार कर, कर दी गई है, उनकी अगर कोई प्रॉब्लम है तो आप हमें बताइए। ये गठन किया गया था 1975 में World Council of Indigenous People का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस कमेटी की सिफारिश पर भारत सरकार ने पर्यावरण विभाग स्थापित किया था? Santhanam committee, Swaran Singh committee, Tiwari committee या सिंघवी कमेटी? तो हमारा ऑप्शन हो जाएगा Tiwari committee, option number C हमारा बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ओजोन परत में हो रहे, ओजोन परत में हो रहे तीव्र क्षय, यानी कि बहुत तेजी से जो ओजोन, ओजोन परत में क्षय हो रहा है, छेद कह लीजिए, या उसकी मोटाई जो है धीरे धीरे घट रही है, जो धीरे धीरे घट रही है, इसके कारण कौन सी किरण पृथ्वी के वातावरण को नुकसान पहुंचा सकती है? जिस किरण से ओजोन परत हमको बचाता है उस किरण से अगर नहीं बचाएगा तो हमें क्या हो जाएगा, हमें बहुत सारी स्किन से रिलेटेड समस्याएं हो जाएगी। सिर्फ मनुष्य को ही नहीं, पृथ्वी पर रहने वाले बहुत सारे जीव जंतु को ऐसी प्रॉब्लम हो जाएगी, पेड़ पौधे में भी दिक्कत हो सकती है और हमें स्किन कैंसर जैसी समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है। इसलिए ओजोन परत हमारे लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और उस वो जो प्रोटेक्ट करता है सूर्य से आने वाली किरण को, उसका नाम है अल्ट्रा वायलेट किरण या यूवी रेज। ठीक है, इसके लिए ऑप्शन नंबर डी हमारा राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उन्नीस सौ बिरानवे में उन्नीस सौ बिरानवे में पृथ्वी सम्मेलन का आयोजन किसके द्वारा किया गया था? अभी अगर आपको याद है तो पता चल गया होगा किसके द्वारा किया गया था। इसी को रियो सम्मेलन कहते हैं क्योंकि यह ब्राजील की राजधानी रियो डी जेनेरियो में हुआ था। किसके द्वारा किया गया था? संयुक्त राष्ट्र संघ के द्वारा। ऑप्शन नंबर ए जो हो जाएगा बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वैश्विक ताप वृद्धि का जो प्रभाव है सबसे अधिक किस पर पड़ेगा या सबसे अधिक किस देश को खतरा है? खतरा तो वैसे कोस्टल एरिया में रह रहे सभी देशों को है, सभी शहरों को है, लेकिन सबसे ज्यादा खतरा किसको है? मालदीव को है। ऑप्शन नंबर डी जो हो जाएगा बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, पहला पर्यावरण शिखर सम्मेलन कहाँ हुआ था? देखिए इस पे ना बहुत ज्यादा जो कई सारे बुक है उस, उसमें गलत लिखा गया है, इस पर ध्यान रखिएगा। पहला पर्यावरण शिखर सम्मेलन जो हुआ था, अगर मैं कब की बात करूं तो यह उन्नीस सौ बहत्तर में ही हो गया था। और कहाँ हुआ था? तो हुआ था स्टॉकहोम में। कहाँ पे हुआ था? स्टॉकहोम। स्टॉकहोम कहाँ है? स्टॉकहोम स्वीडन में है। कहाँ पे है? स्वीडन में है। स्वीडन एक यूरोपियन कंट्री है, तो ध्यान रखिएगा पर्यावरण से रिलेटेड पहला जो वैश्विक सम्मेलन हुआ था यह स्टॉकहोम में हुआ था और इसीलिए इसको स्टॉकहोम सम्मेलन के भी नाम से जाना जाता है। और कब हुआ था? तो उन्नीस सौ बहत्तर में हुआ था। अन्य नाम मैं लिख देता हूं, अन्य नाम स्टॉकहोम सम्मेलन। जैसे जैसे रियो डी जेनेरियो में जो सम्मेलन हुआ था उसको रियो सम्मेलन के नाम से जानते हैं, उसी प्रकार स्टॉकहोम में जो सम्मेलन हुआ था पर्यावरण से रिलेटेड पहला सम्मेलन, इसको स्टॉकहोम सम्मेलन के भी नाम से जानते हैं। या ऐसा पूछ लेगा कि पहला पर्यावरण सम्मेलन कब और कहाँ हुआ था, तो कहाँ हुआ था? स्टॉकहोम में। स्टॉकहोम कहाँ है? स्वीडन में। और कब हुआ था? उन्नीस सौ बहत्तर में। बहुत जगह पे आपको गलत मिल जाएगा, उस पर विश्वास नहीं करना है, क्योंकि मेरा जो रहता है ये बहुत ही ऑथेंटिक रहता है, बहुत ही रिसर्च करने के बाद मैं ये क्वेश्चन लेकर के आता हूँ। अगर इस तरह के जो आ, विवादित क्वेश्चन होते हैं, जैसे कह सकते हैं सब जगह अलग अलग आंसर होते हैं ना इस तरह के क्वेश्चन का। पहला पर्यावरण शिखर सम्मेलन जो है यह कब हुआ? अभी जस्ट डिस्कस हो चुका है। कब हुआ है? उन्नीस सौ बहत्तर में। कब हुआ? उन्नीस सौ बहत्तर में हुआ है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व पर्यावरण दिवस जो है कब मनाया जाता है? स्टॉकहोम सम्मेलन में ही, ठीक है। स्टॉकहोम सम्मेलन जो हुआ था शायद ये 5 जून को ही हुआ था और इसीलिए 5 जून को प्रत्येक वर्ष विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जाता है। तो I hope आपको सारी बातें अच्छे से समझ में आ गई होंगी। सेशन अच्छा लगे तो प्लीज लाइक जरूर कीजिएगा, साथ ही साथ शेयर भी कीजिएगा। आप लोग शेयर बहुत ही कम करते हैं, पता है पिछले सप्ताह 5 या 6 शेयर किया आप लोगों ने, जबकि देखते काफी ज्यादा है, इसलिए शेयर जरूर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को ताकि आपको नोटिफिकेशन मिल जाए, और कमेंट जरूर कीजिएगा सेशन कैसा लगे। कमेंट आप लोगों को लास्ट में करना है, पहले नहीं, लास्ट में करना है सेशन खत्म होने के बाद। तो मिलते हैं फिर अपने अगले सेशन में, तब तक के लिए थैंक यू।